जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Exam Aspirants पे। तो दोस्तों, हम लोग देखेंगे RRB NTPC 2019 का एग्ज़ाम दो 2021 में हुआ है, उसमें जो भी जीएस का क्वेश्चन आया है हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन NTPC EXAM में पूछे गए हैं। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत में किस तारीख को वर्ष का सबसे छोटा दिन माना जाता है? तो भारत में 22 दिसंबर को वर्ष का सबसे छोटा दिन माना जाता है। आगे हम लोग देखेंगे कि निम्नलिखित में किसे स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है? तो लॉर्ड रिपन हो गया, जिसे हम लोग स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में जानते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों कि भारत सरकार द्वारा किस ग्रामीण आवास योजना को पुनः संरचित करने के लिए प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना का सृजन किया गया? तो ये हो जाएगा इंदिरा आवास योजना। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने किसकी वजह से अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस लौटा दी? तो ये दोस्तों जालियांवाला बाग नरसंहार जो 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, और इसी आंदोलन के कारण रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों कि भारत छोड़ो आंदोलन किस शहर से शुरू हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था दोस्तों मुंबई से शुरू। आगे हम लोग देखेंगे कि निम्नलिखित में कौन सी पुस्तक विष्णु शर्मा द्वारा लिखित है? तो पंचतंत्र हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, लाई डिटेक्टर उपकरण को किस रूप में जाना जाता है? तो पॉलीग्राफ। लाई डिटेक्टर यानी कि हम लोग झूठ बोलेंगे तो कौन सी ऐसी मशीन है जो उसे पकड़ लेगा, तो उसको हम लोग जानते हैं पॉलीग्राफ के रूप में। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय निर्वाचन आयोग के अनुसार 2020 तक भारत में मतदान करने हेतु न्यूनतम आयु कितनी है? तो 18 वर्ष है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, हरित क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो हरित क्रांति है खाद्य और अनाज उत्पादन से। अगला क्वेश्चन, पूना समझौता कब हस्ताक्षरित किया गया? तो पूना समझौता 1932 में किया गया था। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला था।
हम लोग अगला जीएस का क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, ईवीएम का पूरा नाम क्या है? तो ईवीएम का पूरा नाम हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। अगला क्वेश्चन दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में वर्कबुक का संग्रह होता है। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में वर्कबुक का संग्रह होता है, तो वर्कशीट का संग्रह होता है। जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है उसमें वर्कशीट का संग्रह किया जाता है। अगला हम लोग देखेंगे, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? तो हम लोग सभी जानते हैं कि प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा थे। विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष 5 जून को मनाया जाता है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में की गई थी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, Atal mission for rejuvenation and urban transformation इनमें से किससे संबंधित है? तो ये हो जाएगा मूलभूत नागरिक सुविधाएं से, यानी कि अटल मिशन के थ्रू मूलभूत नागरिक सुविधाओं को प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, हमारा सौरमंडल किस गैलेक्सी का एक हिस्सा है? तो हमारा सौरमंडल है से आकाशगंगा का, यानी कि मिल्की वे का एक हिस्सा है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि रायसीना हिल कहाँ स्थित है? तो यह राष्ट्रपति भवन वाले स्थान पर स्थित है। हम, हमें यह क्वेश्चन ऑप्शन के अनुसार चुनना है कि रायसीना हिल कहाँ है, तो यह हो जाएगा राष्ट्रपति भवन वाले स्थान पर स्थित है। आगे हम लोग देखेंगे कि निम्नलिखित में किसे दिसंबर 24 दिसंबर 2014 को भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया। तो 24 दिसंबर 2014 को मदन मोहन मालवीय, मालवीय को भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया।
अगला हम लोग देखेंगे, थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? तो थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है। अगला हम देख लेंगे, प्रोटियम में कितने न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं? यानी कि यह हाइड्रोजन के समस्थानिक है तो इसमें जीरो न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, गुप्त साम्राज्य के निम्नलिखित राजाओं में कौन एक अच्छा वीणा वादक भी था? यानी कि गुप्त साम्राज्य में जितने भी राजा हुए उनमें से कौन सा एक अच्छा वीणा वादक था? तो समुद्रगुप्त हो जाएगा दोस्तों, समुद्रगुप्त बहुत ही अच्छा वीणा वादक था। इकोलॉजी शब्द किसने गढ़ा? यानी कि इकोलॉजी शब्द को बनाया किसने? तो हो जाएगा अर्नस्ट हेकल ने। अर्नस्ट हेकल ने इकोलॉजी शब्द को गढ़ा था। अस्पतालों से निकलने वाले जैविक कचरे को निपटान का सबसे अच्छा तरीका क्या है? तो अस्पताल से जितने भी कचरा या जैविक कचरा निकलते हैं उसके लिए हम लोग भस्मीकरण का प्रयोग करते हैं उसके निपटारा के लिए। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, काजीरंगा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरने वाली किस राष्ट्रीय राजमार्ग की सीमा उद्यान को वन्य जीवों के लिए मुख्य खतरा बनी हुई है? तो ये हो जाएगा एन एच थर्टी सेवन। आगे हम लोग देखेंगे, सचिन तेंदुलकर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपना सवा शतक किस टीम के खिलाफ बनाया था? तो सचिन तेंदुलकर ने अपना सवा शतक अंतर्राष्ट्रीय मैच में बांग्लादेश के खिलाफ बनाया था। इनमें से किससे अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा निर्मित कराया था? तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन ऐबक ने अजमेर में निर्मित कराया था। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है दोस्तों, तलवार, कदार, कुटाल, छुरी, इसमें से अंग असंगत कौन है? तो ये कुदाल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, वायु में मौजूद निम्नलिखित में से कौन सा तत्व चांदी के वस्तुओं को काला कर देता है जब वायु के संपर्क में आता है? तो गंधक है दोस्तों, जब गंधक वायु के संपर्क में आता है तो चांदी को भी काला कर देता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, ये सब मैथ का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है, या कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो हो जाएगा पेरिस, फ्रांस में हो जाएगा दोस्तों यूनेस्को का मुख्यालय। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, एफ ए ओ के सोफिया 2020 डेटा के अनुसार कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा मछली उत्पादक है? तो एफ ओ के डेटा के अनुसार चीन ऐसे विश्व का सबसे ज़्यादा मछली उत्पादक करता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, नासा के अनुसार पृथ्वी के भू सतह का कितना भाग वन आच्छादित है? यानी कि नासा के अनुसार पृथ्वी पर कितना भाग में वन है, तो 30% हो जाएगा। अगला हम लोग जानेंगे, इनमें से किसे grand old man of India के नाम से जाना जाता है? तो हम लोग सभी जानते हैं कि ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में दादा भाई नौरोजी को जाना जाता है। हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे, टेलीफोन का आविष्कार कब किया गया था? तो टेलीफोन का आविष्कार 1876 में किया गया था। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, कंप्यूटर के एक मेनू में की लिस्ट होती है, कंप्यूटर के एक मेनू में किसकी लिस्ट होती है? तो कमांड्स की, माने जो भी हम लोग खोजना चाहते हैं उसका कमांड्स की लिस्ट होती है कंप्यूटर के मेनू में, और हम लोग डायरेक्ट मेनू से जाकर वहाँ फाइल में जा सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अग-, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सीधी कार्रवाई दिवस डायरेक्ट एक्शन डे की घोषणा किसने की थी? तो मोहम्मद अली जिन्ना ने डायरेक्ट एक्शन डे यानी कि सीधी कार्रवाई दिवस को घोषणा की थी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, अक्षांश का एक डिग्री लगभग कितनों किलोमीटर के बराबर होता है? तो अक्षांश का एक डिग्री लगभग 111 किलोमीटर के बराबर होता है। अगला हम लोग देखेंगे जो एक करंट का क्वेश्चन है, नवंबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार नीति आयोग का उपाध्यक्ष कौन थे? तो राजीव कम, राजीव कुमार थे। नवंबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार उपाध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस हो जाएगा 16 मई को मनाया जाता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस से 16 मई को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों जीएस का, तो दोस्तों यहाँ ये सेट समाप्त होता है और हम लोगों ने पूरे जीएस का एक सेट कंप्लीट कर लिए हैं। तो फिर दोस्तों अगला वीडियो में आपको मैंने हर दिन इस चैनल पर एक एक सेट सेट करके वीडियो आते रहेगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सेट के साथ। और अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सेट के साथ और जो NTPC का क्वेश्चन बैंक होगा। तो जय हिंद दोस्तों।